नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है mukul choudhary and the daily analysis is here. So traders, आज था बजट एंड ट्रेडर्स के लिए स्पेसिफिकली थोड़ा सा बैड न्यूज़ है बिकॉज uh, आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लियरली एसटीटी को बढ़ा दिया गया है फॉर Futures एंड Options और आपका LTCG long term capital gain tax और short term capital gain tax दोनों को बढ़ा दिया गया है। लॉन्ग टर्म के अंदर uh, जो एग्जेम्प्ट लिमिट है वो भी बढ़ाई गई है, तो वो एक थोड़ा सा गुड पार्ट है। और ये आज ही से सब कुछ कर दिया है, इसका कोई स्पेसिफाइड डेट नहीं है, तो बेसिकली इसी को मौका नहीं दिया गया कि भाई हाँ, ये कल को टैक्स लग ना जाए तो फटाफट अपने सौदे निकाल दो। तो I think this is a very good thing. जो एक सारे बकवास चीज़ों में से एक अच्छी चीज़ की वो ये था कि आज से ही लागू कर दिया, नहीं तो होता ये है कि मार्केट में एक ब्लड ऑफ रेड, मतलब एक इतना गंदा फॉल आता। आप अगर आप यहाँ देखेंगे मार्केट्स के अंदर, अगर आप प्राइस को यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे, प्राइस ने बेसिकली, एक सेकेंड यार, हाँ, अगर आप यहाँ देखेंगे आज, आज प्राइस ने बेसिकली क्या किया है, आप यहाँ पर देखिए, आप अगर मैं आपको nifty में दिखाऊं, nifty में देखिए, यहाँ पर आप देखिए ये जो कैंडल्स आई हैं, ये इस टाइम पे इस वाली कैंडल पे आया था एस टी सी जी का, इस पे एल टी सी जी का और इस पे एस टी सी जी का, इस पे एस टी टी का आया था, सॉरी। ये तीनों पे बहुत अच्छा खासा फॉल आया है, मैं मजाक की बात नहीं है। और उसके बाद एकदम से रिकवरी हो गई, तो मे बी म्यूचुअल फंड्स ने बाय किया बिकॉज उनके पास एक एम्पल कैश और एकदम से मार्केट करेक्ट कर रही है ऑलमोस्ट तीन सौ चार सौ पॉइंट, तो, तो have to put in money, तो मे बी उन्होंने पुट करके मार्केट को ऊपर उठा दिया है। बट घुमा फिरा के बात यह है कि ट्रेडर्स की लाइफ थोड़ी सी मुश्किल होने वाली है गाइस, एंड uh, जो लोग थोड़ा अच्छी क्वांटिटी में काम करते हैं उनको काफ़ी इंपैक्ट होने वाला है बिकॉज उनकी कॉस्ट बढ़ जाएंगी। ऑन एन एवरेज पच्चीस तीस परसेंट की हम ब्रोकरेज में कॉस्ट साल की लेके चलते हैं, अब वो कॉस्ट और बढ़ेगी। और जो लोग स्पेसिफिकली स्ट्रैडल स्ट्रैंगल एडजस्टमेंट्स करते हैं, दिन में डेढ़ सौ डेढ़ सौ दो सौ दो सौ ऑर्डर्स पंच करते हैं, भैया उनकी बहुत लंका लगने वाली है बिकॉज एक कॉस्ट बढ़ रही है। ओके, और हल्की फुल्की नहीं, डिसेंट बढ़ी है कॉस्ट। एंड इवन नितिन कामत जी ने एक बड़ी सही चीज़ बोली है कि आप देख सकते हैं, मतलब इन्होंने ब्रोकर के पर्सपेक्टिव से बोला है। ओके, बहुत अच्छी बात है, न्यूट्रल होकर उन्होंने बोली है कि भाई हमने पंद्रह सौ करोड़ के करीब एसटीटी कलेक्ट किया था, ये एसटीटी इनका नहीं होता, ये सरकार को देते हैं। और if the volumes don't drop this will increase to about twenty five hundred crore, तो उन्होंने इनके नंबर्स के हिसाब से। अब long term capital gain has been increase from ten to twelve point five percent and short term जो है फिफ्टीन टू ट्वेंटी है। ये आज से ही एप्लीकेबल है, मतलब इनकी कोई स्पेसिफाइड डेट नहीं है कि इस दिन से एप्लीकेबल होंगे, बट जो एसटीटी है ये आई गेस फर्स्ट है, हाँ ये फर्स्ट है, राइट। तो if the idea was to cool down the activity in the market, this might just do the trick. मतलब एक जो एकदम से एफ एन ओ के अंदर एक आ, अलग ही आग लगी हुई थी ना, every third person zero hero zero hero ये सब चल रहा था, तो आई थिंक ये एक चीज़ कर सकती है। ओके, बट जो लोग छोटी trading करते हैं, पाँच हज़ार दस हज़ार पंद्रह हज़ार से trading करते हैं, उनको इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि एस टी टी अगर वो कैलकुलेशन करते हैं एक लॉट दो लॉट चार लॉट में तो इतना फ़र्क नहीं है। जो एक्चुअल में बड़ी trading कर रहे हैं उनको फ़र्क पड़ेगा, काफ़ी फ़र्क पड़ने वाला है। ओके, तो बट नेवरदलेस कोई भी आई I mean mean, एक रियायत नहीं दी गई है for traders, at least stock market community के लिए देनी चाहिए थी। ओके, यहाँ पर एक बड़ी स्टूपिड चीज़ ये है कि अगर आप एक चीज़ ऑब्जर्व करेंगे, long term capital gain tax जो है वो इंक्रीज़ कर दिया गया है, short term capital gain tax increase कर दिया गया है। अब इसका मतलब क्या है भाई, अगर लॉस होगा तो तुम्हारा है, अगर प्रॉफिट होगा तो हिस्सा दे दो चुपचाप। तो ये आ, बड़ी प्रॉब्लम वाली चीज़ है। ओके, एंड और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो जैसे प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, वहाँ पर भी थोड़ी आगे पीछे खबरें हैं, बट मैं वो सब यहाँ कवर नहीं करना चाहता। जैसे हमारे जो चैनल है वो स्पेसिफिकली स्टॉक मार्केट्स के लिए है, तो यहाँ एक बड़ी प्रॉब्लम है गाइस कि ये एकदम से इंक्रीज़ कर दिया गया है और अच्छा खासा इंक्रीज़ किया है इसको, तो हमारी कॉस्ट बढ़ेंगी। ओके, तो उसके लिए प्रिपेयर्ड हो जाइए। और इन्होंने लास्ट टाइम जो एक उड़ती अफवाह थी कि थर्टी परसेंट टैक्स करा जाएगा, स्पेकुलेटिव इनकम बनाई गई जाएगी, तो चलो thank God at least वो चीज़ यहाँ नहीं हुई है। ओके, बट स्टिल ये जो साइंस हैं ये अच्छी चीज़ नहीं है एक stock market कम्युनिटी के लिए। और आप यूएस में देखेंगे, चाइना में देखेंगे, यूरोप में देखेंगे, इन सारी कंट्रीज़ में अगर आप देखेंगे एक हेल्दी stock market कम्युनिटी होती है, trading होती है हेल्दी। आपने एम सी एक्स की मार्केट तो मारी दी है, आपने फॉरेक्स की मार्केट भी ख़त्म कर दी है, आप बाहर भी trading करने देना नहीं चाहते हो, आपने जो आपकी अपनी खुद की मार्केट है उसमें भी आप इतने ओवर टैक्सेस लगाने के चक्कर में बैठे हो। तो बेसिकली गेम बड़ी सिंपल है, we are not going to give you options to do what you want, और जो है इसमें ही करना पड़ेगा और हमें टैक्स भी देना पड़ेगा, बात खत्म। लॉस होगा तो चलो मत दो, कोई टेंशन नहीं, इतना मैंने तुम्हें माफ़ी दे दी है, बट अगर प्रॉफिट होगा तो भाई जेब में दे दे मेरे। तो ये एक चीज़ है, दिस इज़ नॉट गुड यार। तो एटलीस्ट यहाँ पर आप समझ सकते हो कितने कम लोग हैं जो इंडियन मार्केट्स में ट्रेड करते हैं। आप अगर इसको चाइना से कंपेयर करेंगे या फिर आप यूएस से कंपेयर करेंगे, यूएस मार्केट्स में ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट आपके लोग हैं जो stock market में ट्रे, trading कर रहे हैं, इन्वेस्टिंग कर रहे हैं। चाइना में आई गेस बारह पंद्रह परसेंट का एक नंबर है, इंडिया में आई गेस तीन परसेंट भी नहीं है ये। तो यार बहुत कम है, this is not the right number. Active trading की मैं बात कर रहा हूँ। तो मुझे लगता है कि अभी थोड़ा ये सब चीज़ों को ना और बढ़ने देना चाहिए था, इस कम्युनिटी को बढ़ाना चाहिए था। बट uh, मुझे ये लगता है कि इस रीज़न की वजह से, दिस इज़ अ रीज़न, एक सेकेंड मैं आपको दिखाता हूँ, ये रीज़न है, एक सेकेंड मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, ये है रीज़न कि ये जो उनको क्लैम्प डाउन करना है ना एफ एन ओ का, वो एक रीज़न है कि इनको ये जो स्पीड है ना जिससे एफ एन ओ बढ़ रहा है, कर रहा है, इनको ये इसको एकदम से रिड्यूस करना है। बैंक्स जितने भी आपके सी ई ओज़ हैं सब हैं, वो तारीफ़ कर रहे हैं कि भाई सही किया, बिकॉज होगा क्या, यहाँ से क्लैम्प डाउन होगा तो पैसा कहाँ जाएगा, एफ डीज़ में जाएगा, तो वो तो खुश होंगे ही, जाहिर सी बात है। तो बेसिकली जो सेविंग से मार्केट में पैसा जा रहा था उसको ये धीरे धीरे बंद करना चाहते हैं यहाँ पर हायर रेट्स करके। ओके, तो ये सीन है। तो ठीक है यार, अब जो होगा अब देखा जाएगा, कुछ नहीं कर सकते। पंद्रह मिनट के चार्ट पे आते हैं और पंद्रह मिनट के चार्ट पे सबसे पहले nifty से अपना प्लान को समझते हैं। अच्छा, बिफोर वी स्टार्ट गाइज, कल मैं मनी कंट्रोल के एक इवेंट में आ रहा हूँ यार, कल एक्सपायरी trading है तो उसके लिए मैं इवेंट पे आ रहा हूँ। आप यहाँ पर जाके अपनी सीट्स बुक कर सकते हैं। ओके, तो ये वो इवेंट है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रहा वो इवेंट। तो कल मैं बिन इनवाइटेड, तो आप आइए यहाँ पर। यहाँ पर मैं आ, मैं कोई ज़ीरो हीरो की स्ट्रैटेजी के बारे में बात नहीं करने वाला हूँ, यहाँ पर मैं स्ट्रैडल स्ट्रैंगल के बारे में बात करने वाला हूँ और एक मैं बात करूँगा आपका स्विंग trading स्टॉक्स के बारे में। ओके, डिलीवरी बेस पे आप किस तरीके से अच्छे स्टॉक्स चुनते हैं एंड क्या तरीका है इस टाइम की मार्केट पे अच्छे स्टॉक्स चुनने का, तो वो सब मैं बात करने वाला हूँ। तो दो टॉपिक्स होने वाले हैं जहाँ पर मैं बात करूँगा, तो मेक श्योर आप आइए। इसमें एक प्लेटफॉर्म फ़ी है, वैसे फ्री है ये, ओके, बट एक प्लेटफॉर्म फ़ी है टू नाइन्टी नाइन की, तो आप पे कर देना बिकॉज इसकी रिकॉर्डिंग सब आपको मिलेगी, तो मे बी इस चीज़ का ही वो चार्ज कर रहे हैं। ओके, तो आप ये देख सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक होगा और मेरे Telegram channel पे भी है, तो दोनों जगह पर है। ओके, सो नाउ अब हम समझते हैं गाइस कि यार यहाँ पर क्या सीन है, अब अपना अगला प्लान क्या रहेगा, किस तरीके से हम लोग ट्रेड करने वाले हैं। अब देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, अगर आप मार्केट की आज देखेंगे यहाँ पर सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या हुआ है, इतनी बड़ी कैंडल आई और ये रिकवर भी हो गया। अब मैंने आपको बताया कि म्यूचुअल फंड्स में भी यहाँ पर बाइंग की है, इस वजह से एकदम से आया है क्योंकि उनको लो लेवल्स पर बाय करना होता है। मार्केट बुलिश है नो डाउट, एंड एक मार्केट का ट्रेंड है कि जब भी डेली चार्ट्स पे, जब भी डेली चार्ट्स पे मार्केट में एक ट्रेंड बनता है, आप ये देखिए कोई भी फॉलो थ्रू नीचे की साइड पे नहीं हो रहा, bearish engulfing no follow through, ठीक है, यहाँ पर bearish engulfing no follow through, कभी भी यहाँ पर देख सकते हैं इतनी बड़ी कैंडल आई, नो फॉलो थ्रू, ऊपर मार्केट आ गई वापस। यहाँ पर भी क्या हुआ, एक न्यूज़ ख़राब आई मार्केट्स के लिए और फिर भी बाइंग आ गई। इसका मतलब पीपल आर इतना ज़्यादा बुलिश है वो मार्केट पे इस टाइम पे, तो अभी मार्केट में हर डिप पे बाइंग की जा रही है। ओके, तो अब ये कब तक रहेगा ये देखते हैं। बाकी पंद्रह मिनट के चार्ट पे कल का प्लान क्या रहने वाला है, लेट्स अंडरस्टैंड दैट. देखिए सबसे पहली चीज़, सबसे पहले मैं आपको एक सीधी सी चीज़ बता देता हूँ। प्राइस में ये जो एरिया है गाइज, ऑलमोस्ट आपका ये ये वाला एरिया, ये जो एरिया है, अगर कल प्राइस इसके ऊपर ट्रेड करती है तो आई हैव अ फीलिंग कि प्राइस यहाँ तक ट्वेंटी फोर सेवन हंड्रेड तक एक अच्छा टारगेट दे सकती है and then all time high, पहली चीज़। और अगर कल ये जो रैली आई है ये वन ऑफ टाइप थी, ट्रैप रैली थी और प्राइस इसके नीचे ट्रेड करने लग जाती है, तो यहाँ पर एक सेलिंग प्लान किया जा सकता है और फर्स्ट टारगेट ये होगा और सेकंड टारगेट ये होगा। और अगर ये चीज़ होती है तो देन चांसेस है कि मार्केट में एक करेक्शन आएगा। ओके, तो ये डिपेंड करेगा, ये पता चलेगा। और अगर आप एक सेलर हैं, ऑप्शन सेलर हैं, तो क्या प्लान बनना चाहिए उसके बारे में समझते हैं। अगर प्राइस लेते हैं यहाँ पर कहीं खुलता है, अगर यहाँ कहीं खुलती है प्राइस, तो गाइज ये आपका स्ट्रैंगल एरिया है almost twenty four five hundred and then here is twenty four one hundred. ये दो एरियाज़ हैं जहाँ पर आप अपना स्ट्रैंगल खोल सकते हैं। ओके, तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, प्राइस को मैच कर सकते हैं।
अगर आप यहाँ देखेंगे twenty four five hundred, twenty four five hundred की कॉल अगर आप देखेंगे इट्स अराउंड 92, और 24,100 की जो कॉल है दैट है, सॉरी पुट है अराउंड, ये है बीस रुपये की। तो बेसिकली यहाँ पर सब एग्जॉस्ट हो गया है, 24,400 की जो पुट है यहाँ पर एग्जॉशन हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें काइंड ऑफ मैचिंग करनी है यहाँ पर। तो आप ये लेके चलिए कि अराउंड 250, तो ये 250 का अगर आप जोन देखेंगे इधर 250 300 के करीब का अगर आप जोन देखेंगे ये छप्पन रुपये का है। और अगर आप इसको थोड़ा सा ऊपर लेके जाएंगे 600 तक, छः सौ, तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप ये स्ट्रैंगल बना सकते हैं 600 और 300। आप 24,300 मतलब यहाँ तक का 24,300 और 24,600 यहाँ का एक स्ट्रैंगल बना सकते हैं। या फिर आप बीच में एक स्ट्रैडल प्ले कर सकते हैं अगर यहाँ पर कहीं खुलती है, मान लो 24,400 के आसपास कहीं खुलती है या 24,450 के आसपास कहीं खुलती है, 450 ले लेते हैं, अगर इसके आसपास कहीं खुलती है तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पर एक अच्छा खासा स्ट्रैडल ओपन हो सकता है। तो दोनों चॉइसेस हैं हमारे पास। अब देखते हैं कल मार्केट क्या करती है, देन वील प्लान समथिंग। अब नेक्स्ट गेम क्या है गाइस, नेक्स्ट है अपना, कल है banknifty की एक्सपायरी, तो क्या प्लान रहेगा। डेली चार्ट पे आ जाते हैं। डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं एक बेरिश एनगल्फिंग पैटर्न बना है। 15 मिनट पे अगर आप देखेंगे, 15 मिनट पे आप यहाँ देख सकते हैं प्राइस ने उतनी रिकवरी नहीं दी है जितनी मार्केट में nifty ने दी गई है। तो अब यहाँ प्लान क्या रहेगा अपना, ये जो जोन है गाइस, इस जोन के ऊपर अगर प्राइस रहती है तो यहाँ पर एक बाइंग आएगी मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ तक, यहाँ तक एक स्कैल्पिंग एरियाज बन सकते हैं हमारे। एंड जब तक ये एरिया एक्चुअली निकलता नहीं है ना अप साइड पे, जब तक मुझे लगता है कि ये काइंड ऑफ आज का दिन जो है वो बेरिश रहने वाला है, मतलब ये थोड़ी सी मार्केट ना बैंक्स के लिए एटलीस्ट बेरिश रहने वाली है। तो यहाँ पर मेरे लिए स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल ये दोनों ओपन है, ठीक है, सेम प्राइसिंग पे मैं करने वाला हूँ उन पे। तो ये मेरी ज़्यादा प्रेफर्ड कल गो टू स्ट्रैटेजी रहने वाली है जब तक मेरे को डायरेक्शन नहीं मिलेगा, मैं बहुत क्लियर हूँ। और आ, ये आप लेके चलिए, अगर मैं प्रीवियस में अगर एक कोई रेंज मार्क करने की कोशिश करूँ, आप अगर यहाँ पर देखेंगे इस जोन के पास अगर आप देखेंगे यहाँ पर, यहाँ पर लास्ट सपोर्ट लिया गया था, राइट, प्राइस यहीं पर ही है। तो अगर कल प्राइस लेट्स से यहाँ पर थोड़ा सा घूम के ऊपर निकलती है तो ये फर्स्ट टारगेट हो सकता है, ये सेकंड टारगेट हो सकता है। सेलिंग, मैं आपको एक चीज़ बोलूँगा कि सेलिंग मोस्ट प्रॉब्ली अगर प्राइस ने करनी होगी ना सेलिंग, तो ओपन होते ही एक रेड कैंडल बनेगी, थोड़ा घूमेगी फिर नीचे जाएगी, तब एक सेलिंग हो सकती है। बट गाइस क्वांटिटी ना थोड़ा डायरेक्शन में कम रखिएगा, क्योंकि ये जो आज का इवेंट है ना, मुझे लगता है इसमें एक एब्जॉर्प्शन होने में थोड़ा वक्त है, एब्जॉर्ब जैसे ही होगा ना उसके बाद एक अच्छा मूव आएगा। अगर आप इसका डेली का चार्ट देखेंगे, सबसे मेन मुद्दा है ये 51 एट एट एट। भैया इसके ऊपर अगर प्राइस ट्रैवल करती है तो बुलिश रहने वाली है मार्केट। अगर इसको क्रॉस नहीं कर पाती, यहाँ से रिजेक्ट कर रही है, तो यहाँ से फिर मार्केट दोबारा से फॉल करेगी और इस लेवल को चेक करेगी। ये आपका नंबर होना चाहिए। That's how you should play tomorrow. Okay, so guys, जो भी लोग इंटरेस्टेड हों आप लोग कल इवेंट में आ सकते हैं। It is sponsored by Money Control and video के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा एंड टेलीग्राम पे भी लिंक होगा, तो आपको जो भी टॉपिक सीखने हैं आप आ सकते हैं वहाँ पर। Okay, so I hope this helps and as a community हम लोगों को एक दूसरे को सपोर्ट करना है, तो जहाँ पर हो सके गाइज आप लोग uh, इस वीडियो को uh, फैलाने की कोशिश करिए, लोगों को पता रहे एंड धीरे धीरे यार एज अ कम्युनिटी हम लोग बिल्डअप करें कि एटलीस्ट हमें भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई रियायत मिले, बिकॉज वी पे टैक्सेस यार। अगर चलो आप डायरेक्ट टैक्सेस भी पे नहीं कर रहे हो तो आप कहीं ना कहीं, मतलब अगर आप लोग इनकम टैक्स पे नहीं कर रहे हो तो यार आप फ्यूचर एंड ऑप्शंस में even a loss making trader is paying taxes दबा के। तो ऐसा नहीं है कि यार हम लोग कुछ अपनी तरफ से कंट्रीब्यूशन नहीं कर रहे, जो लॉसेस कर रहा है, जो प्रॉफिट कर रहा है, everyone is paying their share. Okay, profit वाला तो और दे रहा है। तो ये ये वाली सीन है। तो आई थिंक सरकार को उस चीज़ पे गौर करना चाहिए एंड कुछ अच्छी चीज़ें लेके आनी चाहिए। दो मार्केट ट्रेंड में है, सब कुछ अप है, तो मे बी इसी वजह से सरकार ने सोचा कि भाई ये लाने की कोशिश करते हैं, डिमांड तो है ही, कहीं ना कहीं दोबारा एब्जॉर्प्शन हो ही जाएगा। ओके, तो वही हुआ है आज nifty में अगर आप देखोगे तो, तो ये सीन है। Let's see what happens future में, देखते हैं क्या होता है। बाकी आ, आप लोग फॉलो कर सकते हैं चैनल को अगर आपको वीडियो पसंद आई, and I will see you next one. Thank you for watching.